जब बोलीवुड एक्ट्रेस के सरचड़ा प्लास्टिक सरजरी का भूत जिसे देखकर लोगों की हसी के फववारे ही छूट गए नमबर साथ अनुषका शर्मा विराट कोहली की पतनी और बोलीवुड की मशहूर एक्ट्रेस अनुषका शर्मा की नेचुरल ब्यूटी है लेकिन एक फिल्म के चक्कर में अनुषका ने भी अपने चेहरे में कुछ बदलाव करवाने का फैसला लिया था यह फिल्म थी बॉमबे वेलवेट एक आबाप इस फिल्म के लिए अनुषका ने अपने लिप्स फील करवाये थे ताकि वो दिखने में बड़े लगे हाला कि जैसा सोचा था हुआ इसके एकदम अलग सरजरी के बाद अनुषका के लिप्स ऐसे बन गए कि लोगों की हंसी छूट गई लोग अनुषका के चेहरे को बत्तक से कंपेर करने लगे थे सोचल मीडिया पर ट्रोल होने के बाद जब इन फिलर्स को हटवाया गया तो तब जाकर इस खूबसूरत अदाकारा की ब्यूटी फिर से नॉर्मल नजर आई वरना विराट तो क्या बदरपुर का बदरू भी अनुषका से शादी नहीं करता जो जितनी जल्दी पोपुलर्टी की सीडियां चड़ी उतनी ही जल्दी इन्होंने बोलिवुड को अलविदा भी कह दिया फिल्म वांटेट के बाद आईशा के फिगर की खूब चर्चा हुई थी लाखों फैन्स आज भी इनकी फिल्म का इंतजार ही कर रहे हैं हालांकि अचानक से जब आईशा की शादी से पहले की तस्वीरें सामने आई थी तो लोग हैरान रह गए थे लवली फीचर्ज वाली आईशा का चेहरा बिलकुल बदला बदला सा था जो प्लास्टिक सर्जरी से मिला एक गिफ्ट था उनका फेस परफेक्ट एक्जामपल बन गया था कि ब्यूटी बढ़ाने का ये तरीका कितना बुरा भी साबित हो सकता है स्टनिंग ब्यूटी की मालकिन और परफेक्ट फिगर वाली कोईना मित्रा को अपनी ब्यूटी में चार चांद लगाने का सपना ले डूबा उन्होंने अपने फेस पर कई बदलाव करवाए हालां कि सबसे बुरे रिजल्ट नोस जॉब के रहे उनकी सर्जरी में गलती हुई जिससे शेप बिगड़ गई और दूसरे कॉम्प्लिकेशन आ गए एक्ट्रेस ने खुद बताया था कि उनके केस में डॉक्टर्स ने हाथ खड़े कर दिये थे कि वो कुछ नहीं कर सकते और फिर उन्होंने बस दवाईयां लेते हुए सब कुछ ठीक होने की प्रार्थना की थी चहरा बदलते ही कोईना से काम भी छिन गया था क्योंकि अजीब फेस के साथ कोई उन्हें कास्ट नहीं करना चाहता था मतलब प्लास्टिक कोईना की लाइफ से ऐसा चिपका कि उनका करियर ही खत्म कर दिया नमबर चार सारा खान टीवी की ये एक्ट्रेस अपने सॉफ्ट फीचर्स के लिए जानी जाती है गुड गर्ल इमेज वाली सारा ने भी मेकावर किया था क्योंकि ये आज भी राज है लेकिन उसके लिए इन्होंने प्लास्टिक सर्जरी करवाई लेकिन प्लास्टिक सर्जरी तो प्लास्टिक सर्जरी है भाईया जिसका असर ये हुआ कि प्यारी लगने वाली सारा कुछ हद तक डरावनी लगने लगी उनके चिक्स से लेकर लिप्स तक सब अजीब दिखने लगे मतलब रात के अंधेरे में कोई बच्चा सारा को बिना मास्क के देख लें तो समझो बच्चे को नानी ही याद आ जाए हलांकि सारा को अपनी इस गलती का जल्द ही एहसास हुआ और उन्होंने मीडिया में खुल कर इस बात को एकसेप्ट किया कि हाँ उनकी सर्जरी सक्सेस्फुल नहीं रही चलो बोलीवुड में किसी ने तो हिम्मत दिखाई सच बोलने की इस लिस्ट में निक जोन्स की धर्म पतनी और आप सब की देसी गर्ल प्रियंका चोपडा भी शामिल है दोस्तो मिस वर्ल रह चुकी प्रियंका ने भी अपने चेहरे की सुन्दर्ता में चार चांद लगाने के लिए प्लास्टिक सर्जरी का सहारा लिया था हालांकि उन्होंने जो एकस्पेक्ट किया था उससे बिलकुल उलट उनका चेहरा ऐसा हो गया था कि वो किसी को मुह दिखाने लायक नहीं बची थी सोशल मीडिया पर तो लोगों ने उन्हें प्लास्टिक चोपडा कहना शुरू कर दिया था आलांकि दोबोरा प्रियंका ने फिर से सर्जरी करवाई और अपने अटपटे हुए चेहरे को सुधरवाया अपने परफेक्टली फिट फिगर के साथ यूपी बिहार को लूटने का दावा करने वाली शिल्पा शेटी की एक टाइम में उनके चेहरे की रंगत लुट गई थी खूबसूरत हंसी और आकरशक आँखों वाली ये एक्ट्रेस दो बार अपनी नाक की सर्जरी करा चुकी है कहा जाता है कि सर्जरी के दौरान कुछ गडबड़ी हो गई थी लेकिन बाद में डॉक्टर्स की टीम ने इस गडबड़ी को सुधारा मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पहली सर्जरी के बाद शिल्पा का चेहरा काफी बिगड़ गया था जिसके बाद शिल्पा काफी गुस्सा हुई थी और रोने लगी थी हालांकि दोबारा सर्जरी के बाद उनकी नाक की शेप सही हो गई कहा जाता है कि अपनी मा श्री देवी की तरह ही जाहनवी ने भी कई प्लास्टिक सर्जरी कराई है इन में नाक, होंट और जो लाइन की सर्जरी शामिल है उनकी पुरानी फोटोज में उनकी नाक बहुत ब्रोड नजर आती है लेकिन अब ये काफी शाप और स्लिम दिखती है अपने पाउट को और एट्रेक्टिव बनाने के लिए जाहनवी ने लिप सर्जरी का सहारा लिया है ताकि उनके फीचर्स ज्यादा आकरशक दिखें वहीं उनकी जो लाइन सर्जरी को लेकर भी खूब सुर्खियां बनी थी लेकिन जब लिप सर्जरी हुई थी तो जाहनवी की लिप सही से फिल नहीं हो पाई थी और सोशल मीडिया पर जब जाहनवी के होटों की तस्वीरें वायरल हुई तो लोग हैरान रह गए थे तो ये थी वो बोलीवुड एक्ट्रेस जिनकी प्लास्टिक सर्जरी फैल हो गई वैसे इन सब में से आपकी सबसे फेवरेट हिरोईन कौन सी है हमें कमेंट में जरूर बताईए धन्यवाद